जोरदार तालियों से हाथ खड़े करके श्री राहुल गांधी, श्री राहुल गांधी, श्रीमती सोनिया गांधी, कांग्रेस पार्टी, कांग्रेस पार्टी।
जम्मू-कश्मीर विधानसभा चुनावों के बीच कांग्रेस सांसद और लोकसभा में विपक्ष के नेता राहुल गांधी ने सोपोर में एक विशाल रैली के दौरान जम्मू और कश्मीर की स्टेटहुड को चुनावों से पहले बहाल करने की आवश्यकता पर जोर देते हुए कहा कि इंडिया गठबंधन सत्ता में आने पर सरकार पर इसके लिए दबाव बनाएगा।
मैं आप गुजारिश करूंगा हाजी अब्दुल रशीद डार वो
गांधी ने कहा है कि भारत के इतिहास में उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद कई केंद्र शासित प्रदेशों को राज्य में परिवर्तित किया गया है, लेकिन यह पहली बार है जब एक राज्य जम्मू-कश्मीर को केंद्र शासित प्रदेश में बदल दिया गया है।
राहुल जी को शाल भेंट करेंगे सोपोर से, तालियों से, शाबाश, जोर से तालियां, जोर से तालियां।
गांधी ने यह टिप्पणी जम्मू में एक चुनावी रैली के दौरान की, जहां उन्होंने कहा, यह आपके साथ अन्याय है। आपके लोकतांत्रिक अधिकार आपसे छीन लिए गए हैं।
जिनका इंतजार था वो आपके बीच में आ चुके हैं।
आज जम्मू-कश्मीर को यहां के लोगों द्वारा नहीं बल्कि अन्य राज्यों के लोगों द्वारा चलाया जा रहा है। उन्होंने यह भी कहा कि उन्हें उम्मीद थी कि चुनावों से पहले जम्मू-कश्मीर को राज्य का दर्जा वापस मिलेगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ।
राहुल जी आगे बढ़ो, राहुल जी आगे बढ़ो, राहुल जी आगे बढ़ो।
यह ठीक है कि वे पहले चुनाव करवा रहे हैं, लेकिन हम चाहते हैं कि आपके लोकतांत्रिक अधिकार वापस दिए जाएं और जम्मू-कश्मीर को फिर से राज्य का दर्जा दिया जाए।
मैं आप हाजी अब्दुल रशीद डार जो आपके चाहने वाले और यहाँ के उम्मीदवार जिनको आपने जिताना है कल, वो आपके बीच में आएंगे और आपसे मुखातिब होंगे हाजी अब्दुल रशीद डार साहब।
गांधी ने चुनावों को एक महत्वपूर्ण अवसर बताते हुए स्थानीय लोगों से एकजुट होकर अपने अधिकारों की रक्षा करने का बात की।
आपने यहाँ पे टेबल पर अखरोट रखा, काजू रखा, किशमिश रखा, मगर ये सोपोर का सेब नहीं रखा आपने। और मामला इसी का है, मेन मामला इसी का है। इस सेब को पूरी दुनिया में पहुंचाना है, अमेरिका में पहुंचाना है, जापान में पहुंचाना है, चाइना में पहुंचाना है। ये आप लोगों की मेहनत है, इसमें सोपोर की जनता की मेहनत है और इसी में आपका भविष्य है। और मैं चाहता हूं कि ये सिर्फ हमारे देश में नहीं, मगर ये पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया में पहुंचे। आजकल अमेरिकन सेब हमारे देश में खाया जाता है, मैं चाहता हूं कि ये सेब अमेरिका में खाया जाए। जब भी सेब खाया जाए लोग कहें कि हाँ भैया ये सोपोर का सेब जम्मू-कश्मीर से आया है।
उनके बयान से स्पष्ट है कि कांग्रेस पार्टी जम्मू-कश्मीर में अपनी स्थिति को मजबूत करने के लिए स्थानीय मुद्दों पर ध्यान केंद्रित कर रही है। राहुल गांधी ने सोपोर में रैली को संबोधित करते हुए कहा कि Jammu और कश्मीर की स्टेटहुड को चुनावों से पहले बहाल किया जाना चाहिए। उन्होंने यह भी कहा कि सभी लोग चाहते हैं कि चुनाव स्टेटहुड बहाली के बाद हों। हम इंडिया गठबंधन के माध्यम से प्रधानमंत्री मोदी पर संसद में दबाव डालेंगे। यदि ऐसा नहीं हुआ तो हम सरकार में आने पर आपकी स्टेटहुड को बहाल करेंगे। रैली में उन्होंने आगे कहा, जहां भी ये लोग जाते हैं, भाई को भाई से, धर्म को धर्म से, भाषा को भाषा से लड़ाते हैं। इनकी नफरत और हिंसा की विचारधारा पूरे देश में फैला दी है। अगर वे नफरत फैला सकते हैं तो हम मोहब्बत फैला सकते हैं।